कुमार जी सनातन धर्म की कई कथाएं साइंटिफिकली गलत लगती हैं अभी तो बताया था भाया तेरी साइंस बहुत पीछे चल लेगे तोड़ा स्प्रीड बढ़ा धर्म की माने तो चंद्रमा समुद्र मंतन से निकला और अब चंद्रयान तू के समय ऐसी कथाओं पर क्या आपको पता है कि समुद्र का मंथन हुआ समुद्र का मंथन माने देवता उने अर असुरों ने काया इसमें बहुत माल पड़ाय निकाल लेते यह कैसे पता था कि तेल कहां निकलेगा सेटलाइट के बाद से पता चलना शुरू हुआ आज भी बहुत सारा भारत में आईरन और पड़ा हुआ है जगे जगया गोल्ड पड़ा हुआ है पता नहीं है निकालेंगे जब समुद्र मंथन हुआ तो आप सब को पता है कि चौधे चीजें निकली है पता है आपको विश्ष कामदेनू उच्चेश्रवा नाम का एक घोड़ा एरावत नाम का हाती जोहिंद कर्मा निकला फिर पारिजात का पेड़ निकला पांच जन्य नामक एक शंक निकला जो भगवान श्रीक्रश्न के पास चला गया और धनवंत्री निकले अम्रित का कलश लेकर पता है सब को चौधे रत निकले है आज तक आपने चौधे रत नों सुने होंगे मुझे ये बताईए ऐसे क्यों निकले के पहले विश निकला फिर काम देनों निकली ऐसे भी दोस्ता था पहले काम देनों निकला थी बलकि ज्यादा अच्छा होता पहले शराब निकल दी पीपा के चुट्टी पहले कालकूट विश निकला ये समुद्र मंधन मूलते आप कि आत्मा का मंधन है आत्मा क्या है परमात्मा यानि कि समुद्र और हम कौन है बूंद अगर हमने अपनी आत्मा का मंधन ठीक से कर लिया तो हमारे अंदर से ही चोदे रत निकलेंगे पहला रत्न काल कूट विश यानि कि अगर आपने अपनी यात्रा के पथ में दुनिया का निन्दाएं इसका विश पी लिया और आगे चले तो यात्रा प्रारंब हो गई पहला रतना आपका अपयाश बहुत परेशान करता है निन्दा बहुत दुखी करती है और अब शोशल मीडिया के जमाने में तो निन्दा और प्रशंशा दोनों बहुत तेजी से पहलती है मैंने कुछ लिखा मेरी आदत है जो मुझे फॉलो करते हैं वो देखते मैं लिखने के बाद 3-4 बिंदी लगाता हूं वाक के समाप्त नहीं करता यानि कि कहता हूं आगे बढ़ी की बार तो मैंने पांच बिंदी लगाई और उसी मैटर को कॉपी करना चाहा कि इसी मैटर क को इस्टा पर लगा दूँगा वो गलती क्या हो गई कॉपी की जगे कट जब गया और कट करके मैंने वो पोस्ट कर दिया उसी समय वो पच्ची वो ली कि सर मोबाइल बंद कर लेजिए तो मैं चेक भी नहीं कर पाया अब हालत यह कि पांच मिंदी लगी हुई है और पोस् अब चेरो कहा मैं बंबई उतरा तो मैं दस मिनट तक हसता रहा नीचे 2700 कमेंड यही तो विद्वान आदमी की पहचान है कुमार जी मन जीत लिया क्या पंच तत्व की व्याख्या करी है आप एक करने नहीं पंच तत्व की नहीं इससे तो उपर उड़ गए यह पांच ग्यानेंद्रियों के बारे में बात की जा रहे हैं यह कालकूट विश है अपमान का यह जगत की निंदा का विश है अगर आपने इसे जीत लिया पहला रतन अगला रतन जो आ रहा है उसे भी आप देखेंगे अगर आपने इसे जीत लिया तो आपको क्या मिलेगा काम धेनू यानि कि आपको प्रतिभा की काम धेनू प्राप तीसरी चीज क्या हो गई अब आपको प्रतिभा भी मिल गई तीसरी चीज निकली समुद्र मंतन से उच्चे श्रवा नाम का घोड़ा यानि कि आपने जगत की निंदा से भी खुद को बचा लिया कि लोग क्या कहेंगे और आपने प्रतिभा को भी साध लिया काम देनू की रूप में के 24 घंटे मेहनत आप कर सकते हैं तो फिर आपके संकल्पों को ऐसी गती मिलेगी जैसी उच्चे श्रवा नामक पंक जड़े उपे घोड़े के माध्यम से मिलती है और अगर आपने संकल्पों को गती ले ली तो चौथी चीज क्या निकली थी आईरावत हाती यानि की आपकी संगर्शों के ऊपर आपको एक जगे मिल जाएगी कि अब आप उपर बैट गए हाती की क्या गती है हाती गाओं में आता है आपने एक बात देखी होगी हमारे गाओं में आता था आप पता नहीं गाओं से कितने लोग यहाँ है हाती जब भी गाओं में आता था सारी महिलाएं दरवाजे पे आ जाते दी गणेज जी गणेज जी आ गए कोई इख ला रहा है कोई कुछ ला र जब भी प्रथिभा का हाती किसी गाउं से निकलता है, उसके आकार से टकर न ले पाने वाले कुंठित कुट्टे बहुँखते हैं. और आश्चरतनक बात देखो, यह कुट्टे आगे नहीं बहुखते, यह पीछे बहुखते हैं, इन्हें पता है कि आगे, अगर आगे, तो यहीं से उस लोग जाओगे जहां की कामना है, यह कुट्टों का स्वभाव है, कि प्रथिभा का हाती जब भी जगत की वीथियों से निकलता है, तो पूरे गाम के रास्ते बहुखते वजा, वो इस बात से नाराज नहीं कि हाती क्यों आया, वो इस बात से नाराज है कि इसको इतना सम्मान क्यों मिलगा है हमको तो लाथ पड़ती है जिस दर्वाजे दो तुर मार डंडा अरे खाना रखा कुट्ता के दर डंडा मार देना और एक ही है दूसरे वो इस बात के लिए भी भूखते हैं कि अम इतना भूख रहे हैं और फिर भी इसकी चाल पर कोई प्रभाव नहीं पड़ रहा है उसी मस्तानी चाल से जा रहा है अगर आपके संकल्प को गती मिल गई तो ये हाती को सुभाव प्राप्त होगा जब भी आपकी प्रतिभा के पीछे कुटे भूखे तो परेशानमत होना क्योंकि आज तक किसी भी हाती को भूखते भूखते कुटे अपने गाउं से बाहर ने के उसी गाउं में रह जाते हैं उनकी इतनी होकात होती है कि नहीं तक रह जाएं क्योंकि उनकी एक हाद है उनकी सीमा है कुस देर तक भूखेंगे और मुणने के बाद एक दूसरी तरफ देखेंगे, अच्छा मौका ना, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत संदर, और फिर एक दूसरे को प्रशंशा करते हुए, आकर फिर उसी जुगाड में लग जाएंगे, कि आज शाम खाना कहा हो, हाती अगले गाहों में आध अगर आपने संकल्पों को गती ली, तो एरावत हाती की भाती आपकी यात्रा शुरू हो जाएगी, और कौस्तुब मणी पांचवी चीज है, जो श्री हरी विश्णू के माते पर लगती है, अगर आपने लोगों की जन आकांक्षां को उपर खड़े होकर देखना शुरू कर दिया और कुटों के भॉंकने से बेखबर रहे, तो एक ना एक दिन आपके सिर पर मुकट रखा जाएगा, कौस्तुब मणी रखी जाएगा, एक के बाद एक क्यों निकल नहीं, आगे पीछे क्यों निकल नहीं, इसलिए निकल लें क्योंकि इसका प्रतीक शास्त्र है, और अगर आपको कौस्तुप मड़ी मिल गई, अगर आपने जनता की इच्छाओं को स्विकार कर लिया, जनता ने आपको सम्मान इसने देना शुरू कर दिया, तो फिर आपका जीवन क्या निकला इसके बाद छटे नूमबर पर कल्प वरक्ष, आपका जीवन कल्प यह कैसे बनेगा भारत कुलंग, मैं कहता हूँ, यात्रा चल ले यह अपने आप बनेगा, मुझे नहीं पता कहां से बनेगा, बन जाएगा, लेकिन जब यह सम्म हो जाता है, तो इसके बाद फिर परिक्षा प्रारंब होती है, सात्वी चीज निकलती है, अपसरा, रंभा, रंभा कौन है, रंभा वासना है, अब आपको वासना खीचना प्रारंब करेगी, वासना यानि कि जितना मुझे चाहिए उससे ज्यादा, यानि कि सबका मेरे पास हो, रावन तत्व, सबका मैं खीचनू, सब चीज मेरे पास हो, और अगर आप इससे बाहर निकल आए, तो फिर आपको देवी लक्षमी अर्तात धन और सामर्ति की उपलब्दीत होगी, लक्षमी के आते ही आसुरी प्रवर्त्ती, आप प्रवर्त्ती जादा सबसे पहले आएगी, यानि कि शराब वारुनी सबसे पहले आएगी, दौलत का नशा सबसे पहले आएगी, मैंने कल सुन गई तो फिर असुर प्रवक्ति आएगे और अगर इस पर कपजा कर लिया तो वारुणी के बाद क्या निकला दस्वे नंबर पर चंद्रमा यानि कि व्यवहार में शीतलता आ जाएगा मैंने ऐसी बहुत लोगों को देखा है जिनके पास अपरिमित धन है अपरिमित धन हिसाब नहीं है लेकिन ऐसी ऐसी बालकों जैसी शीतलता है उनके अंदर और अगर शीतलता आ गई तो इसके बाद क्या निकलेगा प्राजक्ता पारिजात यानि कि आपके कर्मों की सब तरफ फैलनी शुरू हो जाएगे और अगर ये फैल गई तो बारवे नंबर पर क्या निकलेगा पांच जन्मिया यानि कि उद्गोष पुरे विश्व में आपकी कीर्थी फैल जाएगी कि क्या अद्बुत आदमी है और इसके बाद निकलेंगे धनवंतरी अम्रित को लेकर यानि कि एक समय ऐसा आएगा कि आप अपनी इच्छाओं से उपर उड़ जाएंगे और आपकी आत्मा में आपके शरीर में आपकी जिव्या में आपके धन में ऐसा हमृत्त होगा कि जो दुखी आपके दरवाजे पे आए आपके पास है उसका उपचार हो जाए उसक अरुज कि हमारे ग而已 हमारे घर में बड़ा द्रम का संकुछ है जिए बहुत अच्छा मंदेर्यामारे बना हुआ हूआ पूजा होती है जी पंडिजी आते हैं रोज अच्छा जी मैं गया बड़ा सुन्दर मंदिर बगवान बीच में विराज मानें बड़ी अच्छी लाइटिंग बड़ा अच्छा एंटीरियर रात को उनके यां भोजन था नो दस बजे भोजन हुआ दो बच्चे उपर ते उन वो जिस अवस्था में थी और जिन खुश्वों से भरी हुई थी वो नहीं चाहते थे कि मैं देखूंगी तो फिर कैसे ये बात है इतना धर में इतनी पूजा है फिर ये कैसे हो गया भाईया एक बुड़िया का बेटा विदेश चला गया विद्वा बुड़िया का बेट नौकरी करने के लिए उन दिनों टेलिफॉन थे नहीं एक दो साल तो बुड़िया ने विचारी ने काम चलाया जब सब पैसा खतम हो गया तो भीक मांगने लगे दो-चार साल भीक बांगती रही है किसी ने कहा बुड़िया से अम्मा तेरा लड़का इतना नालायक निकला गया नौकरी करने के लिए तो तेरी तरफ देखा भी नहीं नहीं भाईया ऐसा नहीं है चिट्टी भेजता है बोले पैसे नहीं रेशता है बोले ना चिट्टी कुछ रंगीन से कागज भेज दे मैं तो उन्हीं सजा कर लूं कि बच्चे न रखी है उले क्या कागज है अंदर गए जाके देखा तो ड्राफ्ट लटके हुए थे दद्दस अजार रुपे के भीक मांग रही थी लेकिन ड्राफ्ट होता है ये पता ही नहीं था कि इसी से द्दन निकलता है इस देश के सनात्मियों तुम्हारे घर में करोणों के ड्राफ्ट रखे हुए धर्व ग्रंधों के रूप में और तुम भीक मांग रहे होता है